धमाकेदार इस वीडियो में आप लोगों के धमाकेदार न्यूज के साथ स्वागत है। कल के वीडियो में तो ऐसा हुआ कि यार रोज़ाना तीन वीडियो आते हैं, बट क्या हुआ कि मैंने एक वीडियो तो अपलोड कर दिया, फिर उसके बाद दो वीडियो बना के अपलोड करके भी रख दिए थे, उन्हें केवल पब्लिश करना मैं भूल गया क्योंकि वो बीच में दीदी का फ़ोन आ गया था, मैं बात में ऐसा लगा कि फिर मुझे ध्यान से उतर गया, तो दोनों केवल अनलिस्टेड मोड पर ही पड़े रहे और आज जाके देखा तो वो पब्लिश ही नहीं किए थे, तो उसके लिए सॉरी। बट आज आपको मैं तीन ऐसी बड़ी अपडेट दिखाने वाला हूँ Shiba Inu की, जो शायद आपने अभी तक देखेंगे तो झूम उठेंगे, क्योंकि काफ़ी यूनिक और काफ़ी अच्छी Shiba Inu के लिए ये खबरें हैं। तो एंड तक वीडियो वॉच करना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट। देखिए, सबसे पहले हम पहली न्यूज़ से ही शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले मार्केट का थोड़ा हाल जान लेते हैं। चार जीरो के साथ सोलह के लेवल पर ही मार्केट ट्रेंड कर रहा है, काफ़ी समय से इसी लेवल पर घूम रहा है। लेकिन एक अच्छी चीज़ ये है कि मार्केट यहाँ बारह तेरह से रिवर्स लेके यहाँ पर आया है और अब यहाँ पर रेंज अच्छी बना रहा है। मतलब इतने टाइम तक अगर सस्टेन कर गया मार्केट तो कुछ ना कुछ अच्छी खबर है, क्योंकि देखो ये जो गिरावट आई थी इससे पहले भी इसी रेंज पर सोलह सत्रह के रेंज पर ही मार्केट घूम रहा था, तो ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कहीं ना कहीं बनता हुआ दिख रहा है। और वैसे भी अगर इस स्ट्रॉन्ग सपोर्ट को देखेंगे तो ये एक साल पहले का जो संकेत था उस पर लेवल आ गया है, क्योंकि यहाँ पर से बाउंस बैक हुआ था मार्केट। आगे क्या होगा उससे पहले बिटकॉइन में देख लो, सत्तावन अट्ठावन हज़ार पर बिटकॉइन ट्रेंड कर रहा है। एक टाइम उनसाठ हज़ार पर पहुंचा था, लेकिन वही कि साठ हज़ार का जो बैरियर है वो तोड़ नहीं पा रहा है बिटकॉइन। खैर कभी ना कभी तो तोड़ेगा, लेकिन ये है कि अब इससे नीचे जाने के अभी आसार नहीं लग रहे। लेकिन फिर भी एक दावा ये कहा जा रहा है कि मार्केट हो सकता है पचास हज़ार से नीचे भी बिटकॉइन चल जाए, लेकिन पैंतालीस अड़तालीस हज़ार से नीचे फिर बिटकॉइन नहीं जाएगा, वहाँ से बायर एक्टिव होते हुए दिख जाएंगे। तो ये एक संभावना है जो कभी भी घटित हो सकती है मार्केट में, बट लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा विज़न है Shiba Inu और मार्केट का। पहली न्यूज़ से ही शुरुआत यहाँ पर कर लेते हैं। पहली न्यूज़ यहाँ पर वेल्स की तरफ से आई है, जहाँ पर सुधार कहीं ना कहीं जो करेक्शन ओवर हो चुका है और व्हेल्स गतिविधि से कीमतों में तेज़ी का संकेत यहाँ पर बताया गया है। जो मुख्य खबरें हैं कि दो वर्षों के कठिन समय के बाद अक्टूबर तेईस से Shiba Inu में तेज़ी आई थी। उसके बाद बड़े इन्वेस्टर व्हेल्स हाल ही में बहुत अधिक शिबा खरीद रहे हैं और एक्सचेंजों पर होल्डिंग यहाँ पर घट रही है। कीमतों में सुधार के बाद Shiba Inu फिर से तेज़ी की ओर रुख कर रहा है। जल्द ही अपने ऑल टाइम हाई को पुनः यहाँ पर जा सकता है आने वाले समय में। तो ये तीन बड़ी बात यहाँ पर कही गई है। अगर इस न्यूज़ को और आगे तक मैं समझाऊँ आपको तो बताया गया है कि अक्टूबर शिबा अक्टूबर से Shiba Inu एक ऊपर की ओर एक बड़ी रैली यहाँ पर बना सकता है। जो बड़ी बात यहाँ पर कही गई है, जो हम जिस चीज़ का बार बार जिक्र कर रहे हैं अक्टूबर का, पिछले दो वर्षों से इसे बाधित करने वाले जो मंदी थी वो बाज़ार अभी मुक्त हो चुका है, फ्री हो चुका है।
जैसे जैसे मीम कॉइन मुख्य धारा में आ रहे हैं, जो इथेरियम आधारित प्रोजेक्ट है उनके हाल ही में अल्ट कॉइन में एक अलगाव का प्रदर्शन यहाँ पर हुआ है, तो इस चीज़ पर जोर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया है कि Shiba Inu की वृद्धि के पीछे कई कारण हैं और एक्सपर्ट इसकी जो प्राइस प्रेडिक्शन है उसके ऊपर गहरी नज़र बनाए हुए हैं। और कहा गया है कि व्हील्स की गतिविधि में तेज़ी के यहाँ पर संकेत जो है मिले हैं, जिसमें बुलिश सिग्नल इंडिकेशन यहाँ पर दिखे हैं। तो ऑन चेन डेटा के माध्यम से मालूम पड़ा है कि जो डेटा है वो आकर्षक प्रवृत्ति का है और गैर एक्सचेंज व्हील्स इंपॉर्टेंट रूप से शिबा टोकन जमा कर रहे हैं। तो ये एक बड़ी बात यहाँ पर कही गई है। 150 Shiba Inu व्हील्स एक्सचेंजों से जुड़े पतों को छोड़कर पिछले महीने 6.5 ट्रिलियन से अधिक शिबा टोकन होल्ड किए गए हैं। समझ रहे हैं ना? तो ये बड़ी बात यहाँ पर कही गई है Shiba Inu को लेकर। इसके विपरीत एक्सचेंजों से जुड़े 150 शिब अकाउंट्स ने लगभग 5.53 ट्रिलियन शिबा टोकन अपनी होल्डिंग में इसमें जोड़े हैं। तो ये भी एक बड़ी न्यूज है। तो यही कारण है कि व्हील्स की जो एंट्री हुई थी ना, ये जो बॉटम आया था ना, उस बॉटम पर हुई थी और वहीं से कहीं ना कहीं मार्केट में इस बॉटम इस बॉटम पर से जो है एक्सचेंजों पर बिक्री बढ़ी है व्हील्स की तरफ से, जो 1 लाख या उससे बड़े के ट्रांजेक्शन है। यहाँ पर शिबेरियम इकोसिस्टम तंत्र के डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के पीछे एक और यहाँ पर न्यूज है, जिसमें बताया गया है कि जो इकोसिस्टम है शिबेरियम का वो बूस्ट की तरफ है, क्योंकि काफ़ी इकोसिस्टम में काफ़ी वृद्धि का अनुभव किया है। लेयर टू नेटवर्क का जो एक दर्जन डेफी प्रोजेक्ट लॉन्च किए जाने के बाद ऑन चेन गतिविधि और शिब टोकन की बर्न दर में जो ग्रोथ हुई है वो भी उल्लेखनीय है, तो उसके ऊपर भी फोकस यहाँ पर किया गया है। और 1.3 मिलियन से अधिक जो अकाउंट्स होल्डर है, एक संपन्न ऑनलाइन कम्युनिटी यहाँ पर बन चुकी है, जो एक मजबूत मार्केट के लिए मजबूत संकेत दे रही है। तो शिबेरियम के लिए भी ये न्यूज़ काफ़ी यूज़फुल है, जो कहीं ना कहीं आने वाले समय में मार्केट को बूस्ट करवाएगा। ठीक है, तो ये पहली न्यूज़ थी। सेकंड न्यूज़ की तरफ हम बढ़ते हैं और second news massive Shiba burn को लेकर यहाँ पर आई हुई है। अगर इस बर्निंग न्यूज़ को आप देखें तो ये बड़ी ही यूनिक बर्निंग न्यूज़ है, क्योंकि यहाँ पर बोला गया है कि जो कम्युनिटी है Shiba Inu की, वो बेसिकली चाहती है कि जितने भी एक्सचेंज है वो अपने यहाँ पर जितने भी शिबा टोकन को ट्रांजेक्शन करते हैं उन और उसमें जो फीस वो लेते हैं उन फीस का इस्तेमाल वो शिबा टोकन को बर्निंग में करें। यानी कि यहाँ पर जोर देकर शिबा टीम का, शिबा कम्युनिटी का कहना है कि जैसे बाइनेंस और एक कोइन बेस, ये दो बड़े एक्सचेंज हैं जिनसे रिक्वेस्ट की जा रही है कि वो Shiba Inu को बर्न करें। यानी कि शिबा टीम, शिबा जो टी वो है मतलब कम्युनिटी, वो ये चाहती है कि जो अभी शिबा में जो बर्निंग हो रही है ना, बहुत कम मात्रा में हो रही है, तो इसको बढ़ाने के लिए जो कम्युनिटी है वो ये चाह रही है कि जो एक्सचेंज होनो है, जो शिबा को एक्सचेंज करवाते हैं, जैसे लाइक बाइनेंस हो गया या फिर कॉइन बेस हो गया, तो उनसे रिक्वेस्ट की जा रही है कि वो एल यू एन सी की तरह ही सपोर्ट करे शिबा को और शिबा बर्निंग में योगदान दे। अब वो योगदान कैसे देंगे कि जब भी कोई एक्सचेंज पर, जैसे बाइनेंस कॉइन बेस पर कोई भी शिबा टोकन बाय सेल करेगा तो जो फीस निकलेगी, जो शुल्क लेंगे ये, उसका इस्तेमाल कुछ मात्रा में शिबा टोकन को बर्न करने में करे और शिबा टोकन को डेड वॉलेट में भेजे। हालांकि यहाँ पर एक्सचेंजों ने इस बात को लेकर मना कर दिया है कि हम इस टाइप की चीज़ें नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ये कही गई है कि बाइनेंस ने थोड़े समय पहले एल यू एन सी coin जो था उसको बर्न किया था इसी मेथड से। तो यहाँ पर अब जोर देकर ये भी कहा जा रहा है कि यही बाइनेंस अब शिबा को लेकर कुछ न कुछ यहाँ पर चीज़ें करें, ठीक है। लेकिन यार अब वो तो एक्सचेंज का मानना है कि वो इस चीज़ को करे या नहीं करे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कम्युनिटी इस बात पर जोर दे रही है। देखना दिलचस्प होगा कि भविष्य में कभी बाइनेंस और दूसरे एक्सचेंज अगर शिबा टोकन की फ़ीस का बर्निंग में इस्तेमाल करने लगे तो कहीं ना कहीं शिबा बर्निंग और तेज़ हो जाएगी, ठीक है। तीसरी न्यूज़ हम यहाँ पर बूस्ट करते हैं जो एक मार्केट प्लेस को लेकर है, यानी कि shiba inu यहाँ पर डिजिटल कॉमर्स में एक बड़ा मार्केट प्लेस बनने की तैयारी कर रहा है। यहाँ पर बताया गया है कि Shiba Inu इकोसिस्टम टीम ने जो शिबा मार्केट प्लेस का है जो इंट्रोड्यूस यहाँ पर किया है, जो एक आगामी एक नया मंच प्रदान कर रहा है जो डिजिटल ई कॉमर्स में क्रांति ला सकता है। तो ये एक बड़ी चीज़ यहाँ पर कही गई है क्योंकि शिबा टीम एक नए मार्केट प्लेस जो लाइक शिबेरियम के साथ काम करेगा, ठीक है, और यूज़र कर्ताओं को बेसिकली मुनाफा देने का प्रयास करेगा। तो यहाँ पर वही चीज़ कही गई कि प्लेटफॉर्म Shiba Inu स्टेकिंग समाधान यानी कि शिबेरियम द्वारा ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज होगा जो पारदर्शी सुरक्षित ट्रांजैक्शन के लिए एक नेटवर्क प्रदान करेगा। और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि आने वाले समय में हम एक मार्केट प्लेस बनाएंगे जो डिसेंट्रलाइज एनएफटी मार्केट प्लेस होगा, यानी कि कोई भी यूज़र करता आसानी से इस एनएफटी मार्केट में अपनी जो है एनएफटी लॉन्च कर सकता है। कुछ जो वो आएंगे, मतलब लोग आएंगे, वो अपनी एनएफटी यहाँ से बाय सेल कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर एक चीज़ और जोर देकर कही गई है कि हम किसी भी क्रिप्टो करेंसी के लिए उधार का मंच तैयार कर सकते हैं, यानी कि कोई भी अगर क्रिप्टो करेंसी को उधार करना, मतलब यानी मतलब जो मार्केट प्लेस पर कुछ भी बाय करेगा तो उधार भी कर सकता है, वो अपना जो पेमेंट है वो बाद में दे सकता है आंशिक तौर पर, या कोई सटीक तारीख यहाँ पर नहीं बताई गई है। तो ये भी कहीं ना कहीं एक यूनिक प्रोजेक्ट है शिबा का और ये तीनों बड़ी न्यूज है। देखिए, अगर market place decentralise market place Shiba का आता है तो ये भी बड़ी कहीं ना कहीं भूमिका प्ले करेगा आने वाले समय में शिबा में। इधर अगर बाइनेंस जैसे एक्सचेंज शिबा बर्निंग में अपना योगदान देने लगे तो ये भी शिबा टोकन को बूस्ट करवाएगा। तीसरी बड़ी न्यूज यहाँ पर व्हील्स को लेकर आ चुकी है जो कि मार्केट को पुरानी रैली को पर दिलवाएगा और मार्केट वापस पुराने लेवल पर Shiba Inu देखने को मिलेगा।
तो तीनों ही ये जो न्यूज़ है ना, कहीं ना कहीं मार्केट को एक बूस्ट देने वाली है शिबा टोकन को। अब देखना दिलचस्प होगा कि ये कब से शुरुआत करती है और कैसा इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। देखिए, बहुत सारी चीज़ें होती है जो डायरेक्ट इनडायरेक्टली मार्केट को इफेक्टिव करती है। गलत न्यूज़ रहेगी, नेगेटिव न्यूज़, वो इफेक्ट करेगी, मार्केट को गिराएगी। पॉजिटिव न्यूज़ रहती है तो मार्केट को उठाती है और इसीलिए सभी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। I hope video enjoy किया होगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना। आप क्या सोचते हैं कमेंट्स में जरूर राय लिखना। नमस्कार।